हेलो दोस्तों वेलकम टू दा वेरी फर्स्ट एपिसोट आफ अवर ब्रांड न्यू सीरीज ड्रीम होम और स्कैम आज हम आए हैं बैंगलोर के ऐसे प्रोजेक्ट का रिव्यू लेकर चो काफी पॉपिलर है अपने लोकेशन और अमेनटीज के लिए जी हैं आपने विल्कुल ठीक समझा प्राविडेंट सनलो सिती यह प्रोजेक्ट सेलले होम बाइतस के लिए एक अट्रेक्टिव आप्शन है और इंवेस्टरस के लिए एक प्रॉमेंसिंग इन्वेस्टमेंट हो सकता हैं चलिय शुरू करते हैं एक डिटेल्ल newlymates के साथ तो प्रोजेक्ट सनवर्स क बैंगलोर के वेस्ट जोन में कैंगेरी एरिया में लोकेटेट है यह लोकेशन वेल कनेक्टेट है नाइस रोड और महसूर रोड के जरिये जिससे बैंगलोर के मेजर आइटी हप्स और सिटी सेंटर तक आसानी से पहुंचा जा सकता है चलिए अब प्रोजेट का एक लाइव टूर करते है कर अब प्रोजेर आसा़ नाम लोड़ करेंगें लोड़ी है झाल झाल लोकेशन के असपस काफी शेंसियल अमेंटीज हैं चलिए अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि यहां से आपको कौन-कौन से स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, कॉलिजिस और शॉपिंग डेस्टिनेशन्स नियरवाई मिलते हैं शुरू करते हैं इसकूल से प्रोविडेंट सन्वर्ट सिटी से सबसे करीब है और्किट्स इंटरनेशनल स्कूल जो सिर्फ 4.5 किलोमेटर दूर है और 10 मिनिट्स में आप पहुंच सकते हैं आपके बच्चों के लिए एक और ऑप्शन है बीजीएस पॉब्लिक स्कूल जो 5.2 किलोमेटर दूर है और 12 मिनिट्स में एकसेजबिल है अगर आप एक रैपीटेटर इसकूल ढूंड रहे हैं तो एनपीएस यानि नेशनल पॉब्लिक स्कूल राजा राजशवरी नगर जो यहां से 8 किलोमेटर दूर है सिर्फ 18 मिनिट्स में रीचेबिल है अब बात करते हैं होस्पिटल्स की तो सबसे नजदीक बीजीएस ब्लोबल होस्पिटल है जो सिर्फ 6 किलोमेटर दूर है और आप 15 मिनिट्स में पहुंच सकते हैं इमरदेंजी सिचुएशन के लिए लाइसरी होस्पिटल भी एक अच्छा ओप्शन है जो 7 किलोमेटर दूर है और 18 मिनिट्स में रीचेबिल है एक और टॉप मेडिकल फैसलिटी यहां है अपोलो होस्पिटल बनगटा रोट पर जो 15 किलोमेटर दूर है और 30 मिनिट्स का ड्राइव है आपके हाईर एजूके में आप पहुंच सकते हैं इसके अलावा दयानंद सागर युनिवस्टी जो वैल नोन इंजिरिरिंग और मैंजमेंट कोर्सिस के लिए फेमस हैं सिर्फ 12 किलोमेटर दूर है और 25 मिनिट्स की ड्राइव पर है चलिए अब बात करते हैं शॉपिंग और एंटिटेनिमेंट क के लिए भी काफी ऑप्शन से सबसे करी गोपाल नार्केड मॉल जो सिर्फ 6 किलोमेटर दूर है 15 मिनिट्स की ड्राइव पर है यहां पीवियर सिनेमाज में आप लेटेस्ट मूविज एंजोई कर सकते हैं अगर आपको और शॉपिंग ऑप्शन चाहिए तो वैगा सिटी म एक फॉट्फुली प्लांट प्रोजेक्ट है जो 59 एकर्स के वास्ट एरिया में स्प्रेड है इस प्रोजेक्ट में फाइव रेजिदेंशल टावर्स है और हर टावर 12 तू 14 फ्लोर्स का है तो टोटल 5360 अपार्मेंट्स है जो टू भी एच के और 3 भी एच के कॉन्फरेश स्कॉर फीट यहां एक बात नोटिस करने वाली है कि 1766 स्कॉर फीट का साइज दो टू भी एच के को कमबाइंड करके बनाया गया है यह प्रॉपर्ली डिजाइन 3 भी एच के नहीं है और अगर आप यह फ्लेट पर्चेश करते हो तो आपको दो फ्लेट के रेजिटेशन कर करने होंगे एंड ओन डॉकिमेंट आप दो फ्लेट ओन करोगे जिसके कुछ एडवांटेज भी है और डिसएडवांटेज भी अगर आप इसके प्रोज और कॉंस के बारे में डिटेल में समझना चाहते हो तो कॉमेंट में लिख दो आई विल ट्राइट वीडियो और इस इससे आपको एक नेचरल और हेल्दी लिविंग एन्वामेंट मिलता है अब बात करते हैं लोकल एरिया रेट्स एंड फ्यूचर अप्रिशेशन की अगर आप एक इन्वेस्टर है तो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है कि लोकल एरिया में करेंट प्रोपरिटी रेट में प्रॉपरिटी रेट्स अभी 4,500 तो 5,200 पर स्क्वाइर फीट के बीच में हैं यह रेट्स बेंगलोर के दूसरे प्राइम लोकिशन के मकाबले अभी रिलेटिविल लोवर हैं जो के अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्टूर्टी प्रोवाइड करते हैं तो फ्यू यानि कि आज जो आप यहां इन्वेस्ट करते हो वो फ्यूचर में काफी प्रॉफिटेबल बन सकता हैं एक और इंपोर्टन फैक्टर यह है कि कैंगेरी और इसके आसपास का एरिया बैंगलोर के वेस्ट जोन के एक्स्परेंशन का सेंटर बन रहा है इस एरिया में काफी अब बात करते हैं लीगल डॉक्यूमेंटेशन और बिल्डर रेपूटेशन की देखिए अगर बात करें लीगल डॉक्यूमेंटेशन की तो प्रॉविजेंट संवर्चिटी के सारे नैसेसारी अप्रूवल्स लिए गए हैं हमारे इंटर्नल डेटा एंड रिसर्च के है और सारे रहरा रेगुलेशन को फॉलो करता है तो आपको मिलता है एक क्लियर टाइटल बिना किसी लीगल कॉम्प्लिकेशन के बिल्डर प्रॉविजेंट हाउसिंग लिंटेट का नाव आपने सुना ही होगा इनका ट्रेक रिकॉर्ड काफी स्ट्रॉंग है और विद मल् प्राइसिंंग की तूब ही एच के अपाइंट की प्राइस में ट्रम। भी ऐच की की स्टार्टिंग में फॉट। से उपर है अराउंड 1.2 CR तक आपको पड़ेगा लेकिन दोस्तों हिदेन चार्ज का भी ध्यान रखना ज़रूरी है इस प्रोजेक्ट में स्टैनर्ड में इंट्रेंस चार्जेस राइस्टेशन फीस और पार्किंग चार्जेस शामिल है तो इंशर करो कि आप इन चार्जेस में क्रेश्टेक्शन क्वालिटी काफी सॉलेड है यह माइवन टेकलोजी पर क्रेश्ट हो रहा है जहां वर्टिफाल टाइल्स हाई क्वालिटी फिटिंग्स और मॉडर्न इस्ट्रा का यूज किया गया है और अमेंटीज की बात करें तो यहां आपको मिलेगा एक फुली समबावना है क्योंकि यह एरिया फ्यूचर में और भी डिवलप होने वाला है यहां के रिट्स बाकी अरिया से जैसे के मैंने बताया अभी कम है तो यहां पर आपको सही बज़त में इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं आने वाले टाइम में डिवल्मेंट उधर ही हो रहा ह अब क्योंकि यह एरिया फ्यूचर में और भी डिवलप होने वाला है तो यह एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है जो लॉंग टर्म में प्रॉफिटेवल हो सकती है तो प्रॉफिड़न शंवर्च का पजेशन का सद्मेट एक तावर का तावर- эп जुक्राव का सद्मेट और यह Provident Sunward City का Phase 3 है, Phase 2 already sold out है, उनमें कुछ आपको नहीं मिलेगा, Only Phase 3 में options हैं, जिसमें कि 2025 में एक टावर का मिलने वाला है position और 2027 के end में आपको मिलने वाला है, तो इस तरह से यह दो Phase में expected है, इस project की parent company पूरवांकुरा लिम्टेड है, जिसके track record को देखते हुए, पूंटर में भी manageable रहेंगे, हम recommend करेंगे कि आप possession के time पे सब documents को अच्छी तरह verify करेंगे, अब बात करते हैं दोस्तों conclusion की, देखिए दोस्तों कोई वी चीज इस दुनिया में perfect नहीं है, यह हमारी expertise है, इसी के लिए हमने यह series शुरू की है, इसमें हम आपको बताएंगे, point to point and unbiased locker, क्या pros हैं, क्या cons हैं, after that, किसके लिए project suitable हो सकता है, और आप खुछ decision ले सकते हैं कि आपको इस project के लिए जाना चाहिए, या नहीं जाना चाहिए, तो प्रोज में, it's a good prime location, well connected by a nice road and wansur road with easy access to major IT hubs, तो अगर आप West Bangalore में location ढूल रहे हैं, कोई अच्छा project चाहते हैं, तो यह एक अच्छा option है, compressive amenities, fully equipped gym, swimming pool, jogging track and landscape gardens, strong builder reputation, so provident housing limited is known for quality and timely delivery, so it's a good thing, इस project के जो layout से, flat का sizes हैं, वो ज्यादा spacious तो नहीं है, but well organized है, तो छोटी family के लिए suitable हो सकता है, मैं personally बात करूं, तो मेरे लिए ये cons जादा है, pros नहीं है, क्योंकि मुझे 3BHK का size 1080 है, वो बहुत ही छोटा लगा, मुझे पसंदा है, 2BHK में, जो दो फ्लेट को merge करके 1766 का size है, वो मुझे पसंदा है, लेकिन ये person to person depend करता है, it's subjective thing, हो सकता है, आपकी family, आपकी recommend के according, ये sizes ठीक हो, लेकिन इस size में, जो layout है, जितना अच्छा हो सकता है, वो उन्होंने develop किया है, तो that is good thing, 5th point है, and that is the most important thing, for investors especially, future appreciation, high potential for appreciation due to ongoing infrastructure developments, चली, अब देखते हैं कुछ cons, जो आपको consider करने चाहिए, so it's slightly away from Bangalore central areas, leading to longer commute times, second one is traffic congestion, potential traffic issues on Meisoo Road during peak hours, third one is ongoing construction, because the area still has ongoing infrastructure projects, which might cause temporary inconvenience, so overall provident sunburst city, एक balanced option है, जो self-use और investment, दोनों के लिए better option है, अगर आप एक safe and promising investment ढूल रहे हो, या अपने सपनों का घर बनाना चाहते हो, and especially in West Bangalore, तो ये project जरूर consider कर सकते हो, और अगर आपको ये review helpful लगा, तो like करो, share करो, subscribe करो, जिससे कि जब भी हम किसी project के बारे में informative video डालें, तो आपको सबसे पहले पता चले, आप मिश ना करो, हम मिलते हैं अगले episode में एक नई project के साथ, तब तक के लिए happy investing, bye bye and take.